चाहे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लाख दावे कर ले कि बिहार की प्रशासन बिना किसी लापरवाही के पूरी मुस्तैदी से काम कर रही है, लेकिन जमीन पर सच्चाई कुछ और ही है। सुशासन की सरकार वाली पुलिस प्रशासन कभी हत्या होने के बाद घंटों इस बात का पता नहीं लगा पाती कि यह घटना किस थाना क्षेत्र के सीमा में पड़ता है, तो कभी इतनी मुस्तैदी दिखाती है कि नशे के हालत में कोई व्यक्ति पकड़ लिया जाता है तो उसे पीट पीट कर मार डालती है। एक महिला की हत्या होने के बाद आठ घंटों तक पुलिस यह सुनिश्चित करती है कि यह क्षेत्र किस थाने के अंतर्गत आता है। जब हत्या हो जाती है उसके ग्यारह घंटे बाद मृतक के पति का बयान लिया जाता है। चार बार सौ नंबर पर कॉल करने के बाद पुलिस वहां पहुंचती है। यह सब इसी सुशासन वाले सरकार में हो रहा है, जहां के मुखिया कल तक चुनाव प्रचार के दौरान इस बात का डर दिखा रहे थे कि अगर आप लोग राजद को वोट दीजिएगा तो वापस से फिर वही जंगल राज आ जाएगा। हत्या और पुलिस के बेरुखी का यह कोई पहला मामला नहीं है। अगर आप रिकॉर्ड को देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि राज्य में कानून व्यवस्था की हालत कितनी खराब है। आगे इस वीडियो में हम आपको इन घटनाओं के साथ साथ वो रिकॉर्ड भी बताएंगे जिससे आप समझ सकते हैं कि राज्य में कानून व्यवस्था की क्या हालत है। आगे बढ़ने से पहले अपना परिचय दे दूं। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले बात कर लेते हैं राजधानी पटना में हुई शिक्षिका के हत्या का। बताया जा रहा है कि शिक्षिका अपने पति के साथ रात को ऑटो से पटना जंक्शन जा रही थी, तभी रास्ते में उनके साथ इस वारदात को अंजाम दिया गया है। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि रात को करीब बारह बजे के आसपास आगम कुआं पुल पर दोनों पति और पत्नी बस से उतरते हैं। उसके नीचे ही ओल्ड बाईपास है। वे दोनों वहीं नीचे ऑटो लेने के लिए चले गए। वहां पहले से ही एक ऑटो लगा था और उसमें ड्राइवर के साथ दो लोग पहले से ही बैठे थे। रात का समय था तो ऑटो वाले ने रिजर्व करने की स्थिति में ही पटना जंक्शन जाने को तैयार हुआ। पति और पत्नी राजी हो गए। जो दो लोग पहले से बैठे थे वे दोनों भी ड्राइवर के साथ आगे वाली सीट पर बैठ गए। रात साढ़े बारह बजे के करीब ऑटो चिराया टांड पुल पर चढ़ा। पुल पर चढ़ने के करीब पचास मीटर बाद ड्राइवर ने ऑटो को रोक दिया। इसके बाद आगे बैठे दो लोगों में से एक ने पिस्टल निकालकर पति और पत्नी से पैसे निकालने को कहा। कहा जा रहा है कि पत्नी अपने पर्स से पैसा निकाल ही रही थी, इसी बीच अपराधी ने गोली चला दिया। ड्राइवर भी ऑटो छोड़कर फरार हो गया। गोली की आवाज सुनकर कुछ लोग मदद के लिए आए और पत्नी को अस्पताल भी लेकर गए, लेकिन उसकी मौत हो गई। घटना के बाद जब पुलिस को सूचित किया गया तब वो अपराधियों को पकड़ने के बजाय सीमा विवाद को लेकर आपस में उलझ गए। कुल आठ घंटा तक चार पुलिस थानों के थानेदार इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि यह घटना हमारे इलाके में हुआ है। बाद में टाउन डीएसपी सुरेश प्रसाद खुद मौके पर पहुंचे। इसके बाद पता चला कि यह घटना जक्कनपुर थाना क्षेत्र में हुआ है।
अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि घटना के वक्त सुनसान इलाके में पड़ने वाले पुल पर किसी भी थाने की पुलिस पेट्रोलिंग क्यों नहीं कर रही थी? आपको बता दें कि यह पुल चार चार थाना क्षेत्रों का सीमा पड़ता है, इसके बावजूद वहां किसी भी थाना क्षेत्र का कोई गाड़ी मौजूद नहीं था। फिलहाल पुलिस पांच लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है और उस ऑटो को भी जब्त कर चुकी है। मामले में आगे जांच चल रही है। अब आपको उस दूसरा घटना के बारे में बता देते हैं जिसमें आरोप है कि केवल शराब की नशे में पाए गए एक ट्रक खलासी को पुलिस पीट पीट कर मार डालती है। आरोप लगाया गया है कि उत्पाद विभाग की टीम ने बत्तीस साल के राजेश पांडे को दो दिनों तक अपनी कस्टडी में रखा। इन दो दिनों तक जमकर पिटाई की गई। इसके बाद फुलवारी शरीफ जेल भेज दिया गया। जब जेल के अंदर राजेश पांडे की हालत गंभीर हो गई तब उसे इलाज के लिए पीएमसीएच में एडमिट कराया गया। अस्पताल में भर्ती होने के बाद रविवार को राजेश पांडे की मौत हो गई। परिवार की तरफ से कहा जा रहा है कि तेईस अक्टूबर को पुलिस ने गाय घाट स्थित गोलंबर के पास से राजेश पांडे को अपने कस्टडी में लिया। कस्टडी में लेने के बावजूद इस बात की जानकारी परिवार वालों को नहीं दी गई। पच्चीस नवंबर को जब इसकी जानकारी परिवार वालों को मिली तब उसका भाई उससे मिलने थाने पहुंचा, लेकिन पुलिस वालों ने मिलने नहीं दिया। दो दिन बाद मृतक को फुलवारी जेल में भेज दिया गया, लेकिन पुलिस कस्टडी में हुई पिटाई के कारण उसकी तबीयत बिगड़ गई। सत्ताईस नवंबर को चुपचाप तरीके से इलाज के लिए पीएमसीएच लाया गया। इस बात की जानकारी भी परिवार वालों को नहीं दी गई। आठ नवंबर के शाम में परिवार को जब इस बात की जानकारी मिली तब वे अस्पताल पहुंचे, लेकिन उसके बाद राजेश पांडे की मौत हो गई। शराब पीना बिहार में गैरकानूनी है, लेकिन क्या इसकी सजा अब पुलिस खुद तय कर देगी? क्या शराब पीने की सजा बिहार में पुलिस द्वारा पीट पीट कर दी गई मौत है? अब आपको कुछ आंकड़े बता देते हैं जो यह समझने में मदद करेंगे कि बिहार में कानून व्यवस्था कितना अच्छा है। जनवरी महीने से अगस्त महीने तक दो हज़ार एक सौ बत्तीस हत्या हो चुकी है। सितंबर, अक्टूबर और नवंबर महीने का डेटा अभी उपलब्ध नहीं है। दो हज़ार उन्नीस का भी आंकड़ा सुन लीजिए। दो हज़ार उन्नीस में कुल तीन हज़ार एक सौ अड़तीस हत्याएं हुई थी। वैसे इन आंकड़ों से मुख्यमंत्री जी को क्या ही करना है, क्योंकि ढिढोरा तो पंद्रह साल पहले के जंगल राज का ही पीटना है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी स्क्रीन पर जो डोनेशन की जानकारी दिख रही है उसके माध्यम से आप हमारी मदद जरूर करें। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पप्पू सिंह और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।